हेलो दोस्तों, ssc mts का आंसर की कल ही आ गया था और कल शाम छः बजे से आंसर की का लिंक एक्टिवेट करा दिया गया था। आंसर की चेक करने के बाद बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके नंबर कम आ रहे हैं और ये सभी कैंडिडेट जानना चाहते हैं कि normalization होने के बाद कितने नंबर तक बढ़ सकते हैं। तो आज मैं आप लोगों को ssc mts का 2019 में जो एग्ज़ाम लिया गया था उसके कुछ कैंडिडेट का स्कोर कार्ड दिखाने वाले हैं, जिससे आप लोगों को पता चल जाएगा कि normalization होने के बाद इस बार कितने नंबर तक बढ़ सकते हैं। हार्ड शिफ्ट वाले का कितना नंबर बढ़ सकता है, मॉडरेट शिफ्ट वाले का कितना बढ़ सकता है एवं इजी शिफ्ट वाले का कितना नंबर बढ़ सकता है, इस पर भी डिस्कस करने वाले हैं, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ssc mts के आंसर की का लिंक कल शाम छः बजे से एक्टिवेट करा दिया गया और बहुत से ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके की कम नंबर आ रहे हैं, जिससे साफ होता है कि इस बार आपका cut off पिछली बार की cut off से कम रहेगा। आप लोगों ने एसएससी सीएचएसएल का भी cut off देखा होगा, सीएचएसएल का भी cut off पिछली बार की cut off से कम गया है। और सबसे बड़ी बात है कि इस बार एमटीएस एग्जाम में मात्र 15 लाख कैंडिडेट ही बैठे थे, जबकि पिछली बार 19 लाख कैंडिडेट बैठे थे, यानी कि पिछली बार की तुलना में इस बार 4 लाख कम कैंडिडेट बैठे हैं। तो इस बार ssc mts का cut off पिछली बार की cut off से कम रहेगा। आप लोगों को कुछ दिनों के बाद स्टेट एवं कैटेगरी वाइज बताने वाले हैं कि स्टेट एवं कैटेगरी वाइज cut off कितना जाएगा, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज देखते हैं कि normalization होने के बाद कितने नंबर तक बढ़ सकते हैं। आप लोगों को ssc mts 2019 exam के कुछ कैंडिडेट का स्कोर कार्ड दिखाने वाले हैं, जिससे आप लोग देखने के बाद समझ जाएंगे कि normalization होने के बाद कितने अधिक नंबर तक बढ़ सकते हैं। तो आप लोग इस कैंडिडेट का रॉ स्कोर देख सकते हैं कि रॉ स्कोर पचासी है और नॉर्मलाइज स्कोर नब्बे है, यानी कि normalization होने के बाद इनके पाँच नंबर बढ़ गए हैं। एक और कैंडिडेट का आप लोग रॉ स्कोर देख सकते हैं, इनके रॉ स्कोर पैंसठ है और नॉर्मलाइज स्कोर पचहत्तर है, यानी कि normalization होने के बाद इनके दस नंबर तक बढ़ गए हैं। इस कैंडिडेट का आप लोग रॉ स्कोर देख सकते हैं, इनके रॉ स्कोर सड़सठ है और नॉर्मलाइज स्कोर पचहत्तर है, यानी कि normalization होने के बाद इनके आठ नंबर बढ़ गए हैं। एक और कैंडिडेट का आप लोग रॉ स्कोर देख सकते हैं, इनके रॉ स्कोर चौरासी है और normalization होने के बाद सतासी हो गए, यानी कि normalization के बाद इनके तीन नंबर तक बढ़ गए हैं। इस कैंडिडेट का आप लोग रॉ स्कोर देख सकते हैं, इनके रॉ स्कोर चौहत्तर है और नॉर्मलाइज स्कोर अस्सी है, यानी कि normalization होने के बाद इनके छः नंबर बढ़ गए हैं। एक और कैंडिडेट का आप लोग देख सकते हैं, इनके रॉ स्कोर चौंसठ है और नॉर्मलाइज स्कोर चौरासी है, यानी कि normalization होने के बाद इनके बीस नंबर तक बढ़ गए हैं। इस कैंडिडेट का आप लोग देख सकते हैं, इनके रॉ स्कोर सड़सठ है और normalization होने के बाद अट्ठासी हो गए, यानी कि normalization होने के बाद इनके इक्कीस नंबर तक बढ़ गए हैं। तो ये ssc mts 2019 के कुछ कैंडिडेट्स का स्कोर कार्ड था, जिसमें किसी किसी कैंडिडेट के 21 नंबर तक normalization होने के बाद बढ़ गए हैं। तो इस बार भी normalization होने के बाद इतने अधिक नंबर तक बढ़ सकते हैं। अगर आपका एग्जाम इजी शिफ्ट में हुआ है तो एक से सात नंबर तक बढ़ सकते हैं, अगर मॉडरेट शिफ्ट में हुआ है तो आठ से पंद्रह नंबर तक बढ़ सकते हैं, अगर हार्ड शिफ्ट में हुआ है तो 16 से 23 नंबर तक बढ़ सकते हैं। तो अभी जिन कैंडिडेट के कम नंबर आ रहे हैं उन कैंडिडेट को घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अभी normalization होना बाकी है। आप लोगों ने देखा कि normalization होने के बाद कितने अधिक नंबर तक बढ़ सकते हैं। तो कुछ दिनों के बाद आप लोगों को स्टेट एवं कैटेगरी वाइज बताने वाले हैं कि स्टेट एवं कैटेगरी वाइज cut off कितना जा सकता है, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।